ऐसा लगता है जैसे प्रकृति का कहर टूट रहा है चाइना के ऊपर। अचानक से दो दो बड़ी आपदाएं चाइना पर आ गई हैं। एक तरफ तस्वीर देख रहे हैं आप, इस वीडियो में दिख रहा है अफरा तफरी मची हुई है। चाइना में एक भीषण भूकंप आया है और आपको बता दें इसके साथ प्रकृति ने एक और कहर तोड़ दिया है चाइना के ऊपर। राष्ट्रपति को All-Out ऑपरेशन के लिए उतरना पड़ा है। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं चाइना का इतिहास दोहराया जाएगा और लोगों के अंदर एक डर समा गया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चाइना में ना एक समय था जब भविष्यवाणियां खूब होती थी। और किस चीज की भविष्यवाणियां होती थी? भविष्यवाणियां होती थी अगला भूकंप कब आने वाला है। और ऐसा क्यों? क्या यहाँ पर बहुत ज्यादा भूकंप आते थे? तो आपको बता दें चाइना में एक बार ऐसा भी भूकंप आया है जिस भूकंप में साढ़े आठ लाख के लगभग लोग मारे गए थे। और ये आया था कब? बहुत पहले, पंद्रह सौ छप्पन सांगसी अर्थक्वेक। और उसके बाद बड़े-बड़े भूकंपों की तो लिस्ट थी चाइना के अंदर। यकीन नहीं होता है तो इस लिस्ट को देखिए। इस लिस्ट में आपको दिखेगा जिस सांगसी के बारे में हमने कहा, काफी लंबी चौड़ी लिस्ट है, यहाँ पर पुराना डेटा है सात हजार का। इसके अलावे के बाद आठ मैग्नीट्यूड के भूकंप के बाद आठ दशमलव एक, सोलह सौ चार। और ये आंकड़े आप देखेंगे ना, चाइना के अंदर मौतें कैसी होती थी, दो लाख सत्तर, एक लाख पचास हजार, पचहत्तर हजार, दो हजार, बावन हजार, पैंतालीस हजार, तेरह हजार, बीस हजार, ऐसे लोग मारे जाते थे। आप आंकड़े देखिए, इस लिस्ट को देखिए, इस लिस्ट को देखने से आपको समझ में आएगा कि इतना बड़ा भूकंप, दो लाख पैंसठ हजार लोग मारे गए। यहाँ पर भूकंप का सिलसिला चलता था। यही वजह है कि बहुत लंबे समय तक कहा गया कि भूकंप की भविष्यवाणियां यहाँ खूब चर्चा में रहती थी। अच्छा खासा भूकंप यहाँ आता रहता था। पर दो हज़ार चौदह के बाद फिर भी भूकंपों की संख्या कम होने लगी और भूकंप होते भी थे तो मरने वालों की संख्या कम होती थी। ये जो आंकड़े देख रहे हैं, तीन लाख प्लस लोग मारे गए, इस तरीके के आंकड़े आते थे। और अर्थ जो म्यांमार है, म्यांमार से लगता हुआ वहाँ भूकंप आया नौ सौ उनचालीस। और इस लिस्ट में सबसे बड़ी बात क्या है ना, आपको ज्यादातर भूकंप मिलेंगे क्विंघाई, इसके अलावे गुआंगसू, ये सारे प्रांत, यूनान, इन प्रांतों में बहुत ज्यादा देखने को आपको मिलेगा भूकंप। आखिर इन्हीं प्रांतों में क्यों असर टूटता है, क्यों प्रकृति का कहर टूटता है, तो इसको समझने के लिए आप समझिए एक मैप को। ये जो मैप देख रहे हैं आप, इस मैप को रिलीज किया गया था एडीबी के द्वारा और इस मैप में कहा गया था कि जो बहत्तर प्रतिशत एसेट्स हैं एशिया पैसिफिक में, ये खतरे की जोन में है, यानी कि तीस हजार ऐसे एसेट्स जहां पर औद्योगिक काम चलता है वो सारे रिस्क में है। और रिस्क वाला एरिया कौन सा है? ये जो लाल लाल एरिया है, देखिए भारत का भी एरिया है। चाइना बड़ा है तो चाइना के अंदर बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जिनको रेड जोन में रखा गया है कि यहाँ पर भूकंप आना तो एकदम से आम बात है। और स्थिति जापान की देख रहे हैं आप, जापान के बहुत ज़्यादा क्षेत्र हैं जो लाल लाल हैं। ये लाल वाले बता रहे हैं कि वो इलाके जो खतरे से भी ज़्यादा खतरनाक वाले इलाके हैं। और ये जो पीला वाला इलाका है ये वो इलाके हैं जो नॉर्मली रिस्क वाले हैं। तो आपको बता दें, मंगोलिया हो गया, चाइना हो गया, भारत का हिमालय क्षेत्र हो गया, ये वो जगह है जहाँ पर भूकंप के लिए कहा जाता है कि रेड जोन है, यहाँ पर भूकंप आ सकता है और इसका प्रभाव चाइना पर देखने को मिल रहा है। स्क्रीन पर कुछ वीडियो देखिए आप, ये ताजा ताजा यहाँ पर हुआ है भूकंप, कल का भूकंप है ये, छह दशमलव एक मैग्नीट्यूड का बताया जा रहा है। और इस भूकंप में नुकसान कैसा हुआ है ये देखिए, लोग बैठकर खाना खा रहे थे, अचानक से हिलना शुरू होती है और लोग फिर भागना शुरू करते हैं यहाँ से। और वैसे तो तुरंत से रेस्क्यू टीम भी पहुँच गई है, रेस्क्यू टीम यहाँ निकालने का काम कर रही है। कहा जा रहा है कि 200 लोग तो कम से कम मारे जाएंगे। सुबह की जो खबर है उसमें 116 बताया जा रहा है, पर कहा जा रहा है कि ये संख्या और भी ज़्यादा होगी। वैसे आपको बता दें बहुत ज़्यादा असर पड़ा है क्योंकि मिड नाइट में ये हुआ, ये दिन के समय नहीं हुआ है, रात के समय हुआ है, वो भी ऐसे वक्त पर जब खूब नींद आती है, लोग सोते हैं, उस वक्त ये भूकंप हुआ। अब यहाँ पर जिनपिंग को कहना पड़ा कि All-Out ऑपरेशन के लिए खड़े हो जाओ। कहने का अर्थ यह है कि जितनी जल्दी स्थिति को संभाल सकते हो उतनी जल्दी स्थिति को संभालो। हुआ कहाँ है ये? तो जैसा हमने कहा दो क्षेत्र हैं जो बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, एक गांसू और दूसरा क्विंग। इपिक सेंटर इसका लांझाऊ था। ये जो मैप में देख रहे हैं अल जजीरा का ये मैप है, जिस मैप में दिखाया जा रहा है यहाँ से प्रभावित इलाके हुए हैं, ग्यारह प्रांत इसमें प्रभावित हुए हैं। हालांकि सबसे ज्यादा गांसू और क्विंगेंग हुए हैं। खैर, जहां एक तरफ ये सारी चीजें हो रही हैं और आपको बता दें वैसे आंकड़ों पर जाएंगे आप तो 1922 से लेकर 2022 तक इस ग्राफ में भी देखिए आपको एक नंबर पर चाइना मिलेगा, दो नंबर पर इंडोनेशिया मिलेगा, तीन नंबर पर ईरान मिलेगा, जापान। और ये भाग्य की बात है कि भारत फिर भी इनकी तुलना में काफी पीछे ही आपको मिलेगा। खैर, जहां एक तरफ ये सारे हालात बने हुए हैं चाइना के अंदर, तो वहीं दूसरी तरफ चाइना एक और बड़ी परेशानी से जूझ रहा है। और ये दूसरी बार है जब राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने All-Out के लिए बोला है। पहली बार कब बोला?
हाल फिलहाल में क्या हुआ है, वैसे तो कहा गया कि अल नीनो की वजह से नहीं होगी इस बार जो ठंड है पहले जैसी और गर्माहट रहेगी, पर चाइना में ना केस एकदम उल्टा हो गया। ये जो तस्वीरें देख रहे हैं, बर्फ बर्फ भरने लगे, लोग भी आश्चर्यचकित होने लगे, एक्सपर्ट भी, कि आखिर चाइना में हो क्या रहा है। ऐसे इलाके जहां नॉर्मल विंटर हुआ करता था, उन इलाकों में स्नोफॉल हो रहा है। स्क्रीन पर मिंट की रिपोर्ट देख सकते हैं आप। और इस स्नोफॉल से आप सोचेंगे अच्छा तो स्नोफ्लो स्नोफॉल हो रहा है तो क्या हो गया इससे, तो आपको बता दें बहुत कुछ हो गया। दो ट्रेनें टकरा गई और 180 बसों के रूट को बदलना पड़ा, बहुत सारी चीजों को बंद करना पड़ा और यहाँ पर आवाजाही बंद हो गई। खास तौर पर गुआंगडोंग इलाका, जिस इलाके में बहुत ज्यादा काम होता है, और देखने को ये मिल रहा है कि माइनस में ही टेम्परेचर जा रहा है। चाइना के इस प्रॉब्लम के लिए अभी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा था All-Out ऑपरेशन चलाओ। हालांकि नेचर के आगे क्या चल सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा आप रास्ता साफ कर सकते हो, आप ट्रेनों की आवाजाही को चालू कर सकते हो, उससे ज़्यादा आप क्या कर सकते हो। पर हाँ, चाइना के ऊपर प्रकृति ऐसा लगता है जैसे बुरी तरीके से क्रुद्ध है और प्रकृति का असर चाइना के ऊपर दिख रहा है। खैर, अभी अब चाइना को आपके मन में ख्याल आएगा कि ये जो भूकंप आया, इस भूकंप से नुकसान कितना होगा। तो सबसे अच्छी बात चाइना के साथ पता है क्या है, चाइना का ये जो इलाका है ना बहुत ज़्यादा सघन नहीं है, इसलिए न तो यहाँ बहुत ज़्यादा व्यापार है और न ही बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, तो नुकसान फिर भी कम ही होगा। पर जो भी है, आखिरकार नुकसान तो हो रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।